हौसला अभी बाकी है, सपनों का घोंसला अभी बाकी है। लक्ष्य से कह दो, रुका नहीं हूँ मैं, फैसला अभी बाकी है। दोस्तों, मुश्किलें हमें तब दिखती हैं जब हमारा लक्ष्य पर से ध्यान भटक जाता है। नमस्कार दोस्तों, Gsinspired में आपका दिल से स्वागत है। अपना समय अपने लक्ष्य में लगाओ। दोस्तों, आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। महात्मा बुद्ध की कहानी को आप ध्यान से सुनिएगा तो कभी भी आप अपने लक्ष्य से नहीं भटकेंगे। तथागत बुद्ध की यह कहानी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो आइए बिना देरी किए कहानी शुरू करते हैं। एक बार एक व्यक्ति गरीबी से परेशान होकर भगवान गौतम बुद्ध के पास गया और बोला, हे तथागत, कुछ लोग इस दुनिया में इतने सफल हैं कि वे करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो गरीबी में जी रहे हैं। ऐसा क्यों होता है और ऐसा क्या है कि जो एक दूसरे से अलग करता है? गरीब आदमी का यह सवाल सुनकर भगवान गौतम बुद्ध ने कहा कि अमीर बने और जीवन में सफल होने के कुछ नियम होते हैं जिस पर सफल व्यक्ति खूब ध्यान लगाकर अमल करता है। आज मैं आपको उन नियमों के बारे में बताऊंगा जिन्हें अपनाकर आप सफल व्यक्ति बन सकते हैं और एक समृद्ध और अच्छा जीवन जी सकते हैं। पहला नियम, अपने लिए एक बड़ा लक्ष्य चुनें। ज़्यादातर लोग से पूछा जाता है कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, तो वह कहते हैं कि हमने अभी तक कुछ नहीं सोचा है। यदि यह आपका जवाब है तो इसे आज ही बदल डालिए। आज आप बैठकर गहराई से सोचिए कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है। आपने अपने जीवन में लक्ष्य क्या बनाया है। नौकरी कोई चुना हुआ लक्ष्य नहीं है, लेकिन हाँ, यह जीवन का एक पड़ाव हो सकता है। इसलिए अपना सही लक्ष्य चुनें। दूसरा नियम, खुद पर विश्वास करना सीखें। यदि आप वास्तव में सफल होना चाहते हैं तो आपको खुद पर विश्वास करना होगा कि आप भी सफल और अमीर हो सकते हैं। लेकिन समस्या यह है कि ज़्यादातर लोग डरते हैं और यही डर उनके आत्मविश्वास को नष्ट कर देता है। यदि आपको यह डर सता रहा है तो खुद से सकारात्मक बातें करना शुरू कर दें। हमेशा सकारात्मक बोलने से आपका डर खत्म हो जाएगा। जीत आपकी होगी। जैसे कि एक छोटा सा बच्चा अगर गिरने से डरता है तो वह जीवन में कभी चल नहीं पाएगा। इसी सोच के साथ अपने लक्ष्य की ओर बढ़ें और हजार बार गिरें, हजार बार उठें, एक ना एक दिन आप अपने लक्ष्य तक पहुंच ही जाएंगे। तीसरा नियम, जो भी काम करें उसे पूरे जोश के साथ करें। काम का नाम सुनते ही कई लोगों का मुंह लटक जाता है, लेकिन जब तक आप अपने कार्यों में दिलचस्पी नहीं दिखाएंगे वह काम पूरा कैसे होगा। इसलिए अपने काम से घबराना नहीं चाहिए और बड़े से बड़े कामों को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट लेना चाहिए और बीच-बीच में थोड़ा आराम भी करें, फिर काम करें। अपने काम में इतना दिलचस्पी रखें कि उस काम को करने में आपको मज़ा आए और हमेशा खुद से कहें कि मैं जो काम करता हूँ उससे दिल जान से प्यार करता हूँ। चौथा नियम, खुद के प्रति यदि आप सच्चे रहेंगे तो वह काम जो आप कर रहे हैं वह बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन आत्मसंयम हमें हमेशा सही दिशा में रखना चाहिए। जैसे सुबह जल्दी उठना, समय पर अपने काम पर पहुंचना और अपने काम को अधूरा ना छोड़ना, फालतू बातों में समय बर्बाद ना करना, बिना मतलब के बहस ना करना और कभी क्रोध ना करना, क्योंकि क्रोध आने पर हम अनियंत्रित हो जाते हैं और अपने लक्ष्य से भटकने लगते हैं। जीवन में सफल होने के लिए आपको कुछ मौज मस्ती का त्याग करना होगा, क्योंकि यदि हम दुकानदार हैं, यदि समय से अपना दुकान नहीं खोलेंगे तो क्या वह दुकान ठीक से चलेगा? इसलिए खुद पर नियंत्रण रखना सीखें। पांचवा नियम, बचत करने की आदत डालें। बहुत से लोग थोड़ा पैसा कमाते हैं, लेकिन महंगी और दिखावटी चीज़ खरीदना शुरू कर देते हैं। अपनी सोच और दिखावे के चक्कर में वह ऐसी चीज़ें खरीद लेते हैं जिनके बिना हमारा जीवन आराम से चल सकता है, जिसकी वजह से उनका खर्चा उतना ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके दिखावे के चक्कर में वह अपने लिमिट से ज़्यादा खर्च कर देते हैं। बहुत से लोग कहते हैं जो खाने से बचे उसको बचाओ, लेकिन आज के दौर के हिसाब से नियम यह कहता है कि जो बचाने से बचे उसे खाओ। जो कभी बचत नहीं करते वे हमेशा गरीबी में जीवन यापन करते हैं। आप अपने कमाई को सही जगह पर निवेश करके अमीर बन सकते हैं। छठवां नियम, एक नेता की तरह सोचना सीखें। अपने लक्ष्य को पाने के लिए इसकी पूरी योजना बनाएं, फिर उन लक्ष्य को हासिल करने के लिए ज़रूरी चीज़ करना शुरू कर दें। नेता और आम आदमी में यही फ़र्क होता है। दो तीन बार असफलता मिलने के बाद आम आदमी के होश उड़ जाते हैं और दूसरी तरफ कोई नेता कितनी बार भी असफल हो जाए, लेकिन हर बार वह प्रयास में लगा रहता है। एक सच्चा नेता कभी रुकता नहीं है और साहस के साथ आगे बढ़ता रहता है। सातवां नियम, लीक से हटकर सोचने की कोशिश करें और कुछ नया करने की कोशिश करें। जब आप कुछ नया करने की सोचते हैं तो वही सोच एक व्यक्ति को रचनात्मक बनाते हैं। हर मनुष्य के जीवन में जो दुख और परेशानियां जुड़ी हैं उनमें नए नए विचार जन्म लेते हैं। जब जीवन में कोई समस्या आती है तो लक्ष्य केंद्रित व्यक्ति उन परेशानियों का समाधान हर हाल में ढूंढ ही लेता है। आठवां नियम, हमेशा ज़्यादा अधिक करने का प्रयास करें। जितना काम आपको दिया जाता है उससे अधिक काम करने का प्रयास करें। शुरुआत में पैसा कमाने के लिए नहीं, बल्कि लक्ष्य को पाने के लिए काम करें। मान लीजिए आप एक व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं और शुरुआत में आप एक सामान्य व्यापारी के यहाँ काम करना शुरू करते हैं, तो वहाँ पर ऐसा काम न करें कि लगे कि आप केवल पैसा के लिए काम कर रहे हैं। आपसे जितना कहा जाए उससे थोड़ा ज़्यादा करें और हो सके तो दूसरे लोगों की मदद करें। लोग आपको पसंद करेंगे और आप भीड़ से अलग नज़र आएंगे। नौवां नियम, अपने व्यक्तित्व को आकर्षक बनाएं। सफल होने में व्यक्ति का टाइम और पर्सनालिटी भी बहुत बड़ी भूमिका निभाती है, इसलिए अपनी पर्सनालिटी को अच्छा बनाएं। इसके लिए शुरुआत कपड़ों से करें। यह ज़रूरी नहीं कि आपके कपड़े महंगे हों, लेकिन हाँ, कपड़े स्वच्छ अवश्य होना चाहिए। साथ ही अपने शरीर को भी साफ रखें, लेकिन ध्यान रहे, शारीरिक सुंदरता से ज़्यादा आंतरिक सुंदरता बहुत मायने रखती है। इसलिए अपने चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनाए रखें और उनकी मदद करें। इससे आपके व्यक्तित्व में चार चांद लग जाएंगे और आपके दोस्त की संख्या भी बढ़ेगी और आपके अन्य लोगों के साथ संबंध मजबूत होंगे, जो सफलता के लिए आवश्यक है। दसवां नियम, लोगों की बुराई पर ज़्यादा ध्यान ना दें। आप चाहे कुछ भी कर लें, आपके आसपास हमेशा कुछ लोग ऐसे होंगे जो हमेशा दोष निकालते रहेंगे, वे बुराई करेंगे। इसलिए ऐसे लोगों की बातों पर ध्यान न देकर अपने लक्ष्य पर ध्यान दें और किसी से भी बिना मतलब के बहस करके अपना समय और ऊर्जा बर्बाद ना करें, क्योंकि आप उनसे उलझते रहेंगे तो धीरे धीरे आप उनके जैसे ही हो जाएंगे। ग्यारहवां नियम, हम अधिकतर अपने जीवन भर माता पिता और परिस्थितियों और भाग्य को दोष देते रहते हैं। कभी भी अपने अंदर झांक कर अपनी कमियों को देखने का प्रयास नहीं करते। इसलिए अपने अंदर अपने कमियों को ढूंढें और आलस को त्याग कर अपने काम में लग जाएं। यकीन मानिए, आप भी सफल हो सकते हैं और अमीर बन सकते हैं। इसके लिए आपको अपने कामों में दृढ़ता से काम करना होगा, तभी सफलता आपके कदम अवश्य चूमेगी। इस प्रकार भगवान गौतम बुद्ध ने उस व्यक्ति से ग्यारह नियमों के बारे में बताया। उस व्यक्ति को अपने सवालों का जवाब मिल गया। उसने भगवान गौतम बुद्ध को धन्यवाद दिया और अपने घर वापस चला गया और उनके बताए हुए बातों को अपने जीवन में उतारने का प्रयास करने लगा और कुछ ही दिनों में वह एक सफल व्यापारी बन गया और सुख का जीवन व्यतीत करने लगा। दोस्तों, अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट में कहानी कैसी लगी अपनी राय ज़रूर भेजें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हमेशा खुश रहें। नमो बुद्धाय।